समान अर्थ वाले शब्द। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण के विषय समान अर्थ वाले शब्दों का अध्ययन करेंगे। क्या आप जानते हैं कि समान अर्थ वाले शब्द कौन से होते हैं? आइए मैं आपको बताती हूँ। जिन शब्दों का अर्थ एक सा होता है, वे समान अर्थ वाले शब्द कहलाते हैं। जैसे माँ का समानार्थी शब्द है जननी, आकाश का आसमान, आग का ज्वाला, चाँद का शशि, सुबह का सवेरा, बालक का बच्चा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समान अर्थ या एक सा भाव बताने वाले शब्दों को समान अर्थ वाले शब्द या समानार्थी शब्द कहा जाता है। आइए कुछ उदाहरणों द्वारा इसे समझ लेते हैं। कुछ शब्द देखने में तो अलग-अलग होते हैं, पर इनके अर्थ एक ही जैसे होते हैं। जैसे नौका, नाव, जल, पानी, पेड़, तरु, मित्र, सखा, पर्वत, पहाड़, रात, निशा। इसी प्रकार हवा को हम पवन, पृथ्वी को धरती, पंछी को पक्षी, दिन को दिवस, घन को बादल और घर को भवन के नाम से भी जानते हैं। आइए अभ्यास द्वारा इसे समझ लेते हैं। इनके एक एक नाम और लिखें। बच्चों, यहाँ कुछ चित्र दिए हुए हैं और साथ में उनका एक एक नाम भी दिया है।
पहला चित्र चिट्ठी का है। क्या हम चिट्ठी को पत्र या खत के नाम नहीं, से नहीं जानते? तो चिट्ठी के समानार्थी शब्द हुए पत्र या खत। इसी प्रकार हम पुस्तक को किताब, घोड़े को अश्व, सुमन को फूल या पुष्प तथा बाग को बगीचा या उपवन के नाम से भी जानते हैं। आइए एक और अभ्यास द्वारा इसे समझ लेते हैं। शब्दों का चित्रों के साथ मिलान कीजिए। बच्चों, आप इन चित्रों को तो पहचानते ही होंगे। पहला चित्र फूल या सुमन का है, जिसे हम पुष्प भी कहते हैं। दूसरा चित्र एक पक्षी का है, जिसे हम पंछी भी कहते हैं। तीसरा चित्र मोर का है, जिसे हम मयूर भी कहते हैं। अगला चित्र एक घर का है, जिसे हम भवन के नाम से पुकारते हैं। इसी प्रकार हम राजा को नरेश कहते हैं। अंतिम चित्र पृथ्वी का है, जिसे हम धरती भी कहते हैं। तो आइए आइए बच्चों, वाक्यों के प्रयोग कर इन्हें समझ लेते हैं। कोष्टक में दिए गए शब्दों के समानार्थी शब्दों से रिक्त स्थान भरें। राजा दशरथ के चार सुत थे। सुत को हम उसके समानार्थी शब्दों पुत्र या बेटे शब्द द्वारा रिक्त स्थान में प्रयोग करेंगे। और हम यदि वाक्य को इस प्रकार बोलें कि राजा दशरथ के चार पुत्र थे या राजा दशरथ के चार बेटे थे तो इसके भाव में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं आ रहा है। दूसरे वाक्य को देखते हैं, वानर ने पेड़ से तोड़कर कुछ फल खाए। हमें वानर को इसके समानार्थी शब्दों का प्रयोग करना है, करके वाक्य को फिर से बोलेंगे। यदि हम कहें, बंदर ने पेड़ से तोड़कर कुछ फल खाए या कपि ने पेड़ से तोड़कर कुछ फल खाए तो वाक्य के भाव में भाव समान ही रहता है। इसी प्रकार तीसरा वाक्य, उपवन में सुंदर फूल खिले हैं। उपवन के समानार्थी बगीचे में फूल खिले हैं या वाटिका में फूल खिले हैं द्वारा रिक्त स्थान भरेंगे। अन्य वाक्य, बालक हॉकी खेल रहे हैं को बच्चे हॉकी खेल रहे हैं। शीला मेरी सखी है को शीला मेरी सहेली है। मेरी माता मुझे प्यार करती है। मेरी अम्मा मुझे प्यार करती है या मेरी जननी मुझे प्यार करती है। आकाश में काले घन छाए हैं को आकाश में काले जलधर छाए हैं या आकाश में काले बादल छाए हैं। पेड़ पर कुछ खग बैठे हैं, थे। को पेड़ पर कुछ पंछी बैठे थे या पेड़ पर कुछ पक्षी बैठे थे। बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपने समान अर्थ वाले शब्द तथा उसके प्रयोग को भली प्रकार समझ लिया है। धन्यवाद।